हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब। आज की वीडियो बहुत खास और बहुत ही अर्निंग वाली होने वाली है, लर्निंग के साथ। क्यों और कैसे, देखिए रात के साढ़े दस बजे के शो में हम डेली दो से तीन ट्रेड देते हैं। मैक्सिमम ट्रेड में पैसा बनता है, लेकिन पैसा बनने के बाद भी लोग प्रॉफिट बुक नहीं कर पाते या छोटा प्रॉफिट लेके निकल जाते हैं, क्योंकि उन्हें ये नहीं पता होता है कि trailing stop loss कैसे यूज़ किया जाए। तो मैक्सिमम क्वेरी आ रही थी कि सर trailing stop loss कैसे यूज़ करते हैं वो बता दीजिए, तो हम बड़ा मुनाफा ले पाएंगे आपके ट्रेड पर या हम कैरी भी कर पाएंगे। बात तो सही है। तो आज के वीडियो में हम जानने वाले हैं कि trailing stop loss होता क्या है, कैसे यूज करते हैं, ये नॉर्मल stop loss से कैसे अलग है, और लास्ट में वो बोनस टिप्स जो भाई वाली बात। तो मैं मुकुल अग्रवाल आपका आप ही के यूट्यूब चैनल में स्वागत करता हूं। जो भी नए लोग हों चैनल को सब्सक्राइब के साथ बेल आइकॉन और नोटिफिकेशन ऑन कर लीजिएगा, जिससे जब भी रात के साढ़े दस बजे मैं लाइव आता हूं आपके मोबाइल पे नोटिफिकेशन आ जाए। और स्टॉक मार्केट की किसी भी ब्रेकिंग न्यूज़ के लिए ट्विटर टेलीग्राम जुड़ जाइएगा, पचासों हज़ार लोग जुड़कर फायदा ले रहे हैं। देखिए trailing stop loss से पहले stop loss और टारगेट क्या है उसको समझ लेते हैं, जिससे कि एकदम बिगनर और एडवांस सब कुछ कवर हो जाए। एक एग्जांपल लेते हैं कि मान लीजिए आपका शेयर ब्रोकर है और वो आपको कोई शेयर जब बाय करने बोलता है तो एक टारगेट प्राइस बताता है। एग्जांपल देते हैं, मान लीजिए कोई कंपनी ए है जिसका शेयर आपको खरीदना है, इसकी प्राइस है सौ रुपये, तो ब्रोकर मान लीजिए बताया कि भैया इसकी प्राइस बढ़कर हो जाएगी एक सौ बीस। इसका मतलब क्या? मतलब कि आपने सौ रुपये की कीमत पर ए कंपनी के शेयर को खरीदा, टारगेट क्या था वन ट्वेंटी रुपीज़ का। अब जब वन ट्वेंटी की कीमत पहुंच जाती है तो आप उस शेयर को बेचकर प्रॉफिट बुक कर सकते हैं, लेकिन प्रॉफिट के साथ लॉस भी हो सकता है। लॉस क्या? किसी भी कारण से अगर शेयर की प्राइस में गिरावट आती है और इसकी कीमत हंड्रेड रुपीज से कम हो तो आपको लॉस उठाना पड़ेगा, और इस लॉस से बचने के लिए आपको stop loss लगाने की सलाह दी जाती है, जिससे आपका लॉस कम हो, ज़्यादा नहीं। अब मान लीजिए कि इस शेयर के मामले में जो अभी आपने हंड्रेड की बात थी, अब प्राइस में नाइन्टी रुपीज़ की प्राइस पर आपको stop loss लगाने की सलाह दी जाती है। इसका मतलब क्या हुआ कि किसी वजह से एक एक शेयर में कोई भी कारण से कमजोरी आए तो भैया नाइन्टी रुपीज़ में आप बेच के निकल जाओ, यानी दस रुपए के लॉस में। इसका मतलब stop loss वो प्राइस है जिस पर आप शेयर बेच देते हैं, और stop loss प्राइस पर शेयर बेच देने की वजह से आप किसी बड़े होने वाले नुकसान से बच जाते हो, जैसे अभी सिर्फ टेन रुपीज में आपने लॉस बुक कर लिया। अब stop loss का इस्तेमाल इसलिए किया जाता है ताकि आपको पता है कि स्टॉक जो स्टॉक मार्केट है उसमें मार्केट में तेजी मंदी काफ़ी तेजी से होती है, तो आप उससे नुकसान से बच सकें। और स्टॉक मार्केट पूरा सेंटिमेंट्स का खेल है, तो ऐसे में शेयर में इन्वेस्टमेंट से आपको जितना प्रॉफिट होता है लॉस भी हो सकता है, इस बात को सोच के चलना पड़ेगा। अब आप कहेंगे सर stop loss कैसे लगाएं वो बता दीजिए, तो उसकी वीडियो मैंने बना दी है।
stoploss लगाने का जैकपॉट तरीका पचास हज़ार से ज़्यादा लोग देख चुके हैं, आपने ना देखी हो देख लीजिएगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में। साथ में अगर प्रॉफिट बुक कैसे करें ये भी आपको जानना है तो उसकी भी वीडियो मैंने बनाई है, आपको दिख रहा होगा, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, ज़रूर देख लीजिएगा। दोनों वीडियो देखने के बाद प्रॉफिट बुकिंग भी आसान और stoploss लगाना भी आसान। तो ये कहानी थी प्रॉफिट बुकिंग और stoploss पे। अब बात करते हैं trailing stop loss पे। अब इस बात को बताने से पहले आप यूं समझिए कि अगर आपका कोई ट्रेड प्रॉफिट में है और प्रॉफिट में होने के बाद भी आप प्रॉफिट नहीं लेते हैं बल्कि लॉस बुक करते हैं, तो आप बिल्कुल लालची हैं और महालालची हैं। क्योंकि लक्ष्मी माता आपके घर आई है, फिर भी आपने उन्हें मान सम्मान नहीं दिया, बल्कि और पैसा दो लक्ष्मी माता, और पैसा दो मांग रहे थे, इसलिए वो आपसे नाराज होकर चली गई और आपको लॉस हो गया। एग्जाम्पल से समझाता हूं, और जब एग्जाम्पल आप सुनेंगे तो कहेंगे भाई रोज ऐसी गलती करता हूं। मान लीजिए आपने कोई ट्रेड रिलायंस का किया है नाइनटीन हंड्रेड रुपीज में बाय, रिलायंस का शेयर बढ़कर हो गया नाइनटीन ट्वेंटी, आपने लालच में प्रॉफिट नहीं किया, बाद में रिलायंस डाउन आ गया एटीन एटी में, तब जाके आपने लॉस बुक किया। यानी बीस रुपया प्रॉफिट आपके घर में था, लेकिन आपने बीस रुपया लिया नहीं बल्कि बीस रुपया दिया लॉस के रूप में। ऐसा होता है कि नहीं मैक्सिमम ट्रेडर के साथ? कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा। चलिए अब समझते हैं trailing stop loss को। अगर trailing stop loss को प्रॉफिट प्रोटेक्टिंग stoploss भी कहा जाए तो कोई गलत नहीं, बल्कि सही नाम होगा, क्योंकि ये पहले से किए गए जो आपके अकाउंट में जैसे वो बीस रुपया का था ना, उसको लॉक करता है। और यदि ट्रेडर के पक्ष में काम जब मार्केट नहीं करता है, मार्केट गिरने लगता है, तो भैया उस पैसे को लॉक करके आपको एग्जिट पोजीशन प्रॉफिट में दिलवाता है, ना कि लॉस में। यानी आप किसी न किसी मुनाफे में थे और इस trailing stop loss की बदौलत नुकसान नहीं मुनाफे में ही निकले हो, चाहे वो छोटा ही क्यों ना। तो इसका मतलब क्या है कि trailing stop loss एक रिस्क मैनेजमेंट और ट्रेड मैनेजमेंट का कॉम्बिनेशन है, वो भी डेडली वाला, जो रिस्क को भी मैनेज किया, ट्रेड को भी, और फाइनली आपको सिर्फ प्रॉफिट में लेके गया। एक एग्जांपल लेते हैं कि आप यू पी एल के शेयर सेवन ट्वेंटी पर लेते हो, उसका stoploss सोचते हो सेवन हंड्रेड, ठीक है। अब क्या हुआ कि यू पी एल ऊपर जाने लगा और सेवन ट्वेंटी से चलकर सेवन फिफ्टी हो गया। अब यहां पर trailing stop loss आपका क्या हो जाएगा, सेवन हंड्रेड से सेवन थर्टी, यानी सेवन ट्वेंटी में खरीदा, सेवन फिफ्टी हो गया और आपने अब अपने stoploss को सेवन थर्टी कर दिया। यानी अगर खुदा ना खास्ते यू पी एल गिरता भी है तो भी दस रुपए तो भैया आपके घर में आएंगे, आपके घर से एक रुपया नहीं जाने वाला। ये सबसे मकसद होता है। अब नेक्स्ट स्टेप, अब सेवन फिफ्टी से यूपीएल बढ़कर हो गया सेवन सेवेंटी, तो आपने अपने stoploss को कर दिया सेवन फिफ्टी, यानी अगेन आपका प्रॉफिट प्रोटेक्शन बढ़ता जा रहा है, मुनाफे की गारंटी बढ़ती जा रही है। और शायद आपने सोचा हो या ना सोचा हो, बट आपको बता दूं कि अगर मार्केट ट्रेंडिंग रहता है तो आप इस trailing stop loss की बदौलत इंट्राडे में भी मोटा प्रॉफिट कई बार कमा लेते हो। क्यों? क्योंकि मार्केट ट्रेंड में सिर्फ ऊपर जा रहा है और आप सिर्फ stoploss मॉडिफाई करते जा रहे हो, तो कहीं ना कहीं एक बड़ा प्रॉफिट मिलने का चांस रहता है। तो प्रॉफिट भी सिक्योर, ट्रेंड भी पूरा दिन का खेल लिया और लॉस तो होगा ही नहीं। अगर आपने पूरी वीडियो को ध्यान से सुना हो तो आपको stoploss और trailing stop loss में फर्क पता चल गया होगा कि भैया दोनों में फर्क सिर्फ ये है कि stoploss जब ट्रेड लेते हैं उस समय और trailing stop loss जब प्रॉफिट को लॉक करते चले जाते हैं उस समय। अगर किसी के कंफ्यूजन होगी सर क्या stoploss डालने का तरीका अलग और trailing stop loss डालने का तरीका अलग अलग है, तो आंसर है बिग नो। डालते बस वैसे हैं, उसका इंटरप्रिटेशन लेते हैं बस। तो अब तो ये हो गई अच्छी अच्छी बातें, लेकिन निगेटिव बात भी तो जानना जरूरी है। निगेटिव बात यह है कि जो हाई वोलाटाइल स्टॉक है वहां पर trailing stop loss यूज करना बहुत डिफिकल्ट होता है, क्योंकि वो हाई वोलाटाइल के कारण तुरंत ऊपर तुरंत नीचे और आप फंस जाते हो। अब आपका सवाल होगा कि सर कोई तरीका बताएं trailing stop loss यूज करने का, तो चलिए उस अब बोनस की बात करते हैं। अब क्या क्या तरीका है और मैं क्या यूज करता हूं सब जानेंगे। अगर लाइक का बटन ना दबाया हो तो प्लीज दबा दीजिएगा, बहुत मोटिवेशन मिलता है। आपका लाइक का बटन हमें हौसला देता है कि हम ऐसे ही बेहतरीन कंटेंट लाते रहें। अब देखिए, काफ़ी लोग क्या करते हैं, ट्वेंटी पीरियड का मूविंग एवरेज यूज़ करते हैं। जैसे ही price twenty days moving average के नीचे आती है तो बाइंग पोजीशन एग्जिट कर लेते हैं, और सेलिंग में रहते हैं तो ट्वेंटी डेज मूविंग एवरेज के ऊपर जाता है तो एग्जिट कर लेते हैं। और मीडियम टर्म के ट्रेड में फिफ्टी डेज का फिफ्टी पीरियड का मूविंग एवरेज यूज़ करते हैं। बहुत से सारे लोग ए टी आर भी यूज़ करते हैं, कुछ लोग पैराबॉलिक भी यूज़ करते हैं, जिसका जो मर्जी, क्योंकि आपको पता है इंडिकेटर से लोगों को बहुत प्यार है। मैं क्या यूज़ करता हूँ, मैं स्विंग लो या स्विंग हाई यूज़ करता हूँ। स्विंग लो स्विंग हाई से बहुत फ़ायदा होता है और ट्रेल करने में फ़ायदा मिलता है। साथ में मेरा फोकस होता है कि जब हम ट्रेड उठा रहे हैं और हम जिस टाइम फ्रेम से ट्रेड उठा रहे हैं, हम उस टाइम फ्रेम के सपोर्ट और रेसिस्टेंस पे पूरा ध्यान देते हैं। अगर एग्जाम्पल के लिए हमने वन आवर के टाइम फ्रेम से ट्रेड उठाया है तो मेरा पूरा फोकस रहेगा कि वन आवर के टाइम फ्रेम में अगर मैं बाइंग साइड में हूं और रेसिस्टेंस आ रहा है तो मैं प्रॉफिट बुक करने में बिल्कुल नहीं हिचकिचाऊंगा, चाहे कितने भी कुछ भी चीज़ें आपको कितना भी और ऊपर की तेजी बताएं, मैं वहां पे फिफ्टी परसेंट प्रॉफिट बुक करके अपने stoploss को ट्रेल प्ले कर दूंगा। तो ये है मेरा तरीका जिसमें आप स्विंग लो और स्विंग हाई को trailing stop loss में यूज़ कर सकते हो। तो उम्मीद करूंगा वीडियो पसंद आई होगी, इन्फॉर्मेशन शार्प क्रिस्प क्लियर लगी होगी, तो दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिएगा, वो भी फ़ायदा लें, वो भी अपना विज़न क्लियर कर सकें, क्योंकि लक्ष्मी माता घर आए और उन्हें आप अनादर कर दो, ये बिल्कुल ही गलत बात है। Thank you so much.